65% जनसंख्या नौजवान हो और खेलों की दुनिया में हम खो गए हो, ये तो बात कुछ बनती नहीं है। समय है खेलों में एक नई क्रांति का दौर का, और हम देख रहे हैं कि भारत में क्रिकेट की तरह अब फुटबॉल, हॉकी, टेनिस, कबड्डी एक मूड बनता जा रहा है। मैं आज नौजवानों के एक और खुशखबरी के साथ कुछ अपेक्षाएँ भी बताना चाहता हूँ। आपको शायद इस बात का तो पता चल गया होगा कि अगले वर्ष 2017 में भारत FIFA U-17 विश्व कप की मेज़बानी करने जा रहा है। विश्व की 24 टीमें भारत में खेलने के लिए आ रही हैं। 1951, 1962 एशियन गेम्स में भारत ने गोल्ड मेडल जीता था और 1956 ओलंपिक गेम्स में भारत चौथे स्थान पर रहा था। लेकिन दुर्भाग्य से पिछले कुछ दशकों में हम निचली पायरी पर ही चलते गए, पीछे ही हटते गए, गिरते ही गए, गिरते ही गए। आज तो फीफा में हमारा रैंकिंग इतना नीचे है कि मेरी बोलने की हिम्मत भी नहीं हो रही है। और दूसरी तरफ मैं देख रहा हूँ कि इन दिनों भारत में युवाओं की फुटबॉल में रुचि बढ़ रही है। ईपीएल हो, स्पेनिश लीग हो या इंडियन सुपर लीग के मैच हो, भारत का युवा उसके विषय में जानकारी पाने के लिए, टीवी पर देखने के लिए समय निकालता है। कहने का तात्पर्य यह है कि रुचि तो बढ़ रही है, लेकिन इतना बड़ा अवसर जब भारत में आ रहा है तो हम सिर्फ मेज़बान बनकर के अपनी जिम्मेवारी पूरी करेंगे कि इस पूरा वर्ष एक फुटबॉल, फुटबॉल, फुटबॉल का माहौल बना दें। स्कूलों में, कॉलेजों में, हिंदुस्तान के हर कोने पर हमारे नौजवान, हमारे स्कूलों के बालक पसीने से तरबतर हो, चारों तरफ फुटबॉल खेला जाता हो। ये अगर करेंगे तो फिर तो मेज़बानी का मज़ा आएगा। और इसलिए हम सबकी कोशिश होनी चाहिए कि हम फुटबॉल को गांव-गांव, गली-गली कैसे पहुंचाएं।
2017 FIFA U-17 विश्व कप एक ऐसा अवसर है, इस एक साल के भीतरभीतर हम चारों तरफ नौजवानों के अंदर फुटबॉल के लिए एक नया जोम भर दें, नया जुस्सा भर दें। इस मेज़बानी का एक फ़ायदा तो है ही है कि हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होगा, खेल के लिए जो आवश्यक सुविधाएँ हैं उस पर ध्यान जाएगा। मुझे तो इसका आनंद तब मिलेगा जब हम हर नौजवान को फुटबॉल के साथ जोड़ेंगे।